हेलो स्टूडेंट्स, आप लोगों ने अपना एडिट का रिजल्ट को चेक कर लिया होगा। अब आप सोच रहे होंगे कि हमें कॉलेज नहीं मिला है तो क्या करें, कॉलेज मिल चुका है, कॉलेज पसंद नहीं आ रहा है, अपग्रेड कैसे करेंगे, कॉलेज मिल गया है, पसंद आ रहा है, फीस कैसे जमा करेंगे, क्या डॉक्यूमेंट्स लेकर जाना है। तो इस वीडियो में हम टोटल जानकारी आपको बताएंगे, स्कॉलरशिप कितनी मिलने वाली ये भी बताएंगे। तो स्टूडेंट्स, ये आप लोगों के कट ऑफ है, आप देख लीजिए यहाँ पर सभी कैटेगरी वाइज यहाँ पर कट ऑफ दिए गए हैं। ये ऑफिशियल कट ऑफ आया हुआ है। इसके बाद में स्टूडेंट, जिन लोगों को कॉलेज मिला होगा कुछ इस तरीके से उन लोगों को अलॉटमेंट आ गया होगा कि भैया आपको कौन सा कॉलेज मिला हुआ है और कहाँ आपको जो है अपने डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जाना होगा। तो इस तरीके से आप कॉलेज को देखेंगे। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए भी वहाँ पर लिखा है कि आपको, ठीक है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए किस कॉलेज में जाना है। फ्री सीट मिला है तो पचपन हज़ार छः सौ चालीस लगेंगे, पेमेंट शीट मिला है तो पचहत्तर हज़ार छः सौ चालीस रुपये लगेंगे। अब स्टूडेंट्स, यदि आपको कॉलेज अपग्रेड कराना है तो जो कॉलेज आपको अभी मिला, जैसे आपको जबलपुर मिला है, महू लेना है, तो आपको जबलपुर वाले कॉलेज में स्टूडेंट्स क्या करना है, डॉक्यूमेंट जमा करना, सारी प्रोसेस आपको वहां पर वैसे करना है जैसे, ठीक है, आप उसको लेना चाहते हैं। लेकिन आपको नहीं लेना है तो आपको वहां पर सारी प्रोसेस करवा लेना है, क्योंकि यहाँ पर लिखा गया है कि भैया यदि आप क्या करवाना चाहते हैं, अपग्रेड करवाना चाहते हैं, तो स्टूडेंट्स अपग्रेड कब होगा आप लोगों का, जब स्टूडेंट्स आप कॉलेज में जाएंगे। जबलपुर मिला है आपको, लेना कौन सा है, आपको लेना है महू, लेकिन मिल कौन सा गया सर, मिल गया हमें अभी जबलपुर, तो सर ये हमें नहीं लेना है, जबलपुर नहीं लेना है, लेकिन इसी में आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाना होगा, इसी कॉलेज में आपको फीस जमा करना होगा। और फिर स्टूडेंट्स यहाँ से वो परमिशन दे देते हैं या कई बार फॉर्म देते हैं। परमिशन देंगे तो ऑनलाइन स्टूडेंट्स आपको अपग्रेड का ऑप्शन मिल जाएगा, अपना आईडी पासवर्ड डालना है आपको क्रिप्स में, नानाजी देशमुख की वेबसाइट से जाकर, ठीक है, ऑप्शन मिलेगा ऊपर एडिट की काउंसलिंग के लिए, अपग्रेड के लिए, उस पर क्लिक करके आईडी पासवर्ड डाल के फिर आप अपग्रेड कराएंगे। तो जब उसका सेकंड रिजल्ट आएगा सेकंड काउंसलिंग से पहले, तो स्टूडेंट्स उसमें फिर आपको महू मिल सकता है, और महू नहीं मिला तो जो आपको जबलपुर मिला है वो जैसे का वैसा बना रहेगा। तो स्टूडेंट्स आप देख लीजिए, आपका जो अलॉटमेंट लेटर आया है उसके नीचे स्टूडेंट्स आप लोगों को मिल जाएगा कि भैया आपको इस नाम पर क्या करना है, इस एड्रेस पर क्या करना है, फीस जमा करना है, ये अकाउंट डिटेल है और सारी डिटेल है। इस नंबर पर आपको क्या करना पड़ेगा, पेमेंट करना पड़ेगा। तो हर बच्चे के अलॉटमेंट लेटर के नीचे आया हुआ है और कौन से कॉलेज में जाना है वो भी स्टूडेंट्स आप लोगों को मिल जाएगा। ठीक है, यहाँ पर अलॉटेड ब्रांच लिखा है, इसके नीचे लिखा हुआ है कि आपको, ठीक है, विजिट पर जो जाना है डॉक्यूमेंट्स लेकर वो कहाँ जाना है, तो उसका भी नाम आपको मिल जाएगा। तो स्टूडेंट्स आपका जो है ऑनलाइन पंजीयन हो चुका है एक बार, जिन बच्चों ने पहले करा चुका है पहले राउंड में, उन्हें ही स्टूडेंट सेकंड काउंसलिंग का मौका मिलेगा। सेकंड काउंसलिंग के लिए आपको कुछ नहीं करना है, जिन लोगों को कॉलेज नहीं मिला है उनको सिर्फ वेट करना है, कोई भी प्रोसेस फॉलो नहीं करना है, सिर्फ वेट करना है कि सेकंड राउंड का, ठीक है, काउंसलिंग कब से चालू हो रहा है। तो रजिस्ट्रेशन आपका हो चुका है, जिनने कुछ भी नहीं करवाया था उन्हें ये मौका नहीं मिलेगा। फिर आपने कॉलेज भी सिलेक्ट कर लिया, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। फिर आपका अलॉटमेंट आ गया, बोले यस सर आ चुका है। अब आपको क्या करना है, कॉलेज में उपस्थिति दर्ज कराना है, डॉक्यूमेंट्स, ठीक है, सत्यापन करना है, शुल्क उसकी जो है पे करना है।
ये सब काम जो कॉलेज अभी मिला है उसमें करना है। इसके बाद में यदि आप उसको अपग्रेड कराना चाहते हैं तो ये करा सकते हैं, फिर आपको दोबारा कोई पैसे नहीं लगने वाले हैं। एक बार जो कॉलेज में आपने, जैसे आपने जबलपुर में पैसे दे दिए, महू मिलने के बाद में महू में पैसे नहीं देना, वो पैसे ऑटोमेटिक वहां पर ट्रांसफर हो जाएंगे, ठीक है, आपको कुछ नहीं करना होगा। और जो अपग्रेड होकर कॉलेज में आपको मिलेगा इसमें आपको रिपोर्टिंग करना पड़ेगा नए वाले कॉलेज में जो आपको मिल जाएगा। तो यदि आप अपग्रेड कराते हैं तो, तो आपका रिजल्ट आ चुका है दो तारीख को, अब तीन तारीख को या छः तारीख को या सात तारीख को जो है आप क्या करेंगे, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जाएंगे जो कॉलेज आपको मिला है उसमें, ठीक है, ग्यारह से चार बजे के बीच में। फिर स्टूडेंट्स तीन तारीख से आठ तारीख के बीच में आपका जो है कॉलेज अपग्रेड हो जाएगा। जैसे आप आज जा रहे हैं या कल जा रहे हैं, जब भी आप जो भी डेट में जा रहे हैं, तीन को, छः को या सात को, इन तीन में से किसी भी डेट में जा रहे हैं, उसके बाद में आप, ठीक है, जैसे तीन को गए तो आप आ जाओ और ऑनलाइन क्या करवा दो, अपग्रेड करा दो। प्रवेश के पश्चात अपग्रेड का विकल्प ऑनलाइन मिलेगा, मतलब ऑफलाइन कॉलेज से कोई मतलब नहीं है, कॉलेज में जाकर सब प्रोसेस करवाना है, ऑनलाइन आना है, घर आके उसको अपग्रेड करवा देना यदि करवाना चाहते हैं तो। और अपग्रेड कराओगे तो नया कॉलेज मिल जाएगा तो पुराना हट जाएगा, और नया नहीं मिलेगा तो जो पुराना है वो जैसे का वैसा बना रहेगा। फिर अपग्रेड हुआ है या नहीं हुआ, ये ग्यारह तारीख को आपका रिजल्ट आएगा। जब स्टूडेंट सेकंड राउंड की काउंसलिंग होगी तो तेरह तारीख से होगी। तो तेरह तारीख से क्या करेंगे हम लोग, ठीक है, अभ्यर्थी का रजिस्ट्रेशन, सारी प्रोसेस जो है वो आपकी क्या होगी, तो हमने रजिस्ट्रेशन करा चुका है, हमें सिर्फ क्या करना है, वॉच करना है कि भैया कोई अपडेट तो नहीं आया है। क्रिप्स की वेबसाइट पर आप तेरह तारीख को चले जाओ या चौदह, पंद्रह, सोलह को कभी भी चले जाओ, ठीक है, नानाजी देशमुख वाले तरफ से क्रिप्स पर जाना है, डायरेक्ट क्रिप्स पर जाओगे तो कुछ नहीं मिलेगा, ठीक है। नानाजी देशमुख veterinary कॉलेज की वेबसाइट पर जाओ, वहां पर होम पर क्लिक करोगे तो आपको ऑप्शन मिल जाएगा एडिट का, एडिट पर क्लिक करोगे तो आप फिर जो है, ठीक है, क्रिप्स की वेबसाइट पर जंप कर जाओगे। तो तेरह तारीख को करवा लो तो पता चल जाएगा भैया कोई अपडेट तो नहीं आया है। फिर स्टूडेंट्स आपको कॉलेज जो है कब अलॉट होगा, इक्कीस तारीख को आप, आपको कॉलेज क्या मिल जाएगा एडिट के सेकेंड राउंड में। फिर जो कॉलेज आपको मिलेगा इसमें बाईस को, तेईस को या चौबीस तारीख को आपको क्या करना है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जाना है और फीस जमा करना होगा हैंड टू हैंड, या आप, ठीक है, उनके अकाउंट में भी पे करा सकते हैं। और उसके बाद में फिर आपकी कोई भी काउंसलिंग नहीं होगी, कोई भी अपग्रेड नहीं होगा। सेकंड राउंड में जो कॉलेज आपको मिलेगा वो आपको लेना ही पड़ेगा। ये सारे डॉक्यूमेंट्स है, आप देख लीजिए। आपका जो एडिट का रिजल्ट आया है, टेंथ ट्वेल्थ की मार्कशीट है, टीसी माइग्रेशन वगैरह आप लोगों के है, ठीक है। इसके बाद में स्टूडेंट्स आपकी चार फोटो लगेगी और उसके पीछे अपना नाम जो आपने फॉर्म भरते समय फोटो लगाया था वही फोटो आपको देना होगा, जाति प्रमाण पत्र, ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट, और जिसके पास में वो फोटो नहीं होगी तो उसी ड्रेस में फोटो पहन के निकलवा लेना, वैसी की वैसी फोटो बन जाएगी। मूल निवासी प्रमाण पत्र, इसके बाद में यदि आपने गैप किया है तो गैप, या आपने बी ए बी कॉम कुछ भी कोर्स ज्वाइन कर लिया है तो उस कॉलेज की टीसी और माइग्रेशन लगेगी। इसके बाद में स्वास्थ्य प्रमाण पत्र, गवर्नमेंट हॉस्पिटल से नॉर्मल चेकअप कराओगे उसका, या फिर प्राइवेट, ठीक है, कोई भी हॉस्पिटल में चेक कराओगे तो नॉर्मल, ठीक है, लगेगा कि भैया ए पॉजिटिव है, बी पॉजिटिव है, क्या आपका नाम है, क्या आपकी एज है, ब्लड प्रेशर क्या है, ये नॉर्मल चेकअप जो होते हैं वैसे। आय प्रमाण पत्र अपने माता का, पिता का, या फिर माता पिता नहीं है तो अभिभावक का जिनके साथ आप रह रहे हैं। जो भी प्रोसेस आपने अभी तक करवाए हैं, ठीक है, आपका रिजल्ट आया, एप्लीकेशन फॉर्म आया है, फिर आपने कॉलेज अलॉटमेंट के लिए, ठीक है, आपकी जो लिस्ट जारी हुई है उसमें आपका नाम है, कॉलेज अलॉटमेंट लेटर आपके पास में है। इसके बाद में स्टूडेंट्स आपने जो अपग्रेड के लिए ऑप्शन आप देंगे, ठीक है, तो ये सारी प्रोसेस आपको फॉलो करते हुए चलना है। तो स्टूडेंट्स आपको यहाँ पर अभी फिलहाल क्या लगेगा, ऑनलाइन आवंटन का प्रिंट आउट लगेगा, मतलब जो अलॉटमेंट हुआ है ये आपको लगेगा। इसके साथ में आपने जो काउंसलिंग कराए थे, चॉइस फिलिंग कराए थे, वो भी आप साथ में लेकर जाइएगा। और अपग्रेड जब हो जाएगा, ठीक है, तो ये पुराना वाला और जो अपग्रेड होके मिलेगा ये आपको लेकर फिर नए वाले कॉलेज में जाना पड़ेगा। तो ये तो फिलहाल अभी की प्रोसेस है। आधार कार्ड है और इनके दो सेट, जितने भी डॉक्यूमेंट्स बताएं इनके दो सेट, सभी डॉक्यूमेंट जितने भी हैं ये सब ओरिजिनल, ठीक है, मतलब ये तो ओरिजिनल और फोटोकॉपी सब एक ही होता है, ठीक है। तो ओरिजिनल कौन कौन से, ये ओरिजिनल नहीं लगेगा क्योंकि ये तो नॉर्मल फोटोकॉपी निकलने वाला है, ठीक है, ये भी आपके फोटोकॉपी वाले हैं। बाकी सारे डॉक्यूमेंट्स जो हैं सब आपको ओरिजिनल लेकर जाना पड़ेगा, ठीक है। जितने भी डॉक्यूमेंट्स यहाँ लिखे हैं वो सब ओरिजिनल आपको लगेंगे और फोटोकॉपी के दो सेट। स्टूडेंट्स अब हम स्कॉलरशिप की बात करें तो स्टूडेंट्स आप चाहे एससी के हों चाहे एसटी के हों, तो स्टूडेंट्स आप जितनी भी फीस जमा करेंगे ये सारी की सारी फीस आपको वापस मिल जाएगी। जी हाँ स्टूडेंट्स, एसटी एससी वालों को टोटल पैसा वापस मिल जाएगा। ओबीसी वालों को स्टूडेंट्स स्कॉलरशिप मिलेगी लगभग लगभग यहाँ पर, ठीक है, पैंतीस हज़ार से लेकर अड़तीस हज़ार के बीच में आपको स्कॉलरशिप मिलेगी यहाँ पर। जनरल वालों की यदि हम बात करें या मेधावी वालों की बात करें, ठीक है, चाहे वो एस टी एस सी हो चाहे ओबीसी जनरल, कोई भी मेधावी में यदि कोई आता है, जैसे आप यदि एमपी बोर्ड से पढ़े और यदि आपके सत्तर परसेंट से ऊपर हैं तो आपको मेधावी मिलेगी। यदि स्टूडेंट्स आप सीबीएसई से हैं या आईसीएसई से हैं तो स्टूडेंट्स आपके पचासी परसेंट से यदि ऊपर हैं तो आप लोगों को मेधावी मिलेगी। बारहवीं में यदि, ठीक है, आपने एमपी बोर्ड से पढ़ा है, सत्तर परसेंट से ऊपर है तो आपको मेधावी मिलेगी। तो जितनी भी फीस आपको लगने वाली है ये सारी की सारी फीस गवर्नमेंट आपको जो है स्कॉलरशिप के रूप में वापस दे देगी। हॉस्टल का आपका जो किराया रहेगा वो एक हज़ार से पंद्रह सौ रुपये महीने के हिसाब से रहेगा, खाना पीना आपका रहेगा, तो सारी फैसिलिटीज़ आपको मिलेंगी, टेंशन वाली कोई बात नहीं है। सारा वीडियो हमने कवर करवा दिए हैं, आप एडमिशन बिल्कुल ले सकते हैं। और जो भी और आपको, ठीक है, प्रॉब्लम है आप कमेंट सेक्शन में कमेंट्स कीजिएगा, हम आपको ज़रूर बताएंगे। जब सेकंड राउंड चालू हो जाएगा, सेकंड राउंड की काउंसलिंग कैसे होगी उस पर भी हम बताएंगे। अभी फिलहाल सेकंड राउंड वाले वेट कीजिए जिनको कॉलेज नहीं मिला है। तो मिलेंगे फिर ऐसी अपडेट के साथ में, तब तक के लिए thank you, bye bye and take care.